तो आजक्त हमारे पास टॉपिक का नाम है लिख लेते हैं आपको देखना है लिखने के लिए बात में कर लेना उसाई मॉडल साइग मॉडल हमने अप्लिकेशन लेयर पर डीटा जनेरेट करा था डिफिरेंट था इप्लिकेशन अप G है उसका नाम होता है प्रिजैंटेशन अब दिए अब द्रेशन लेयर के बारे में छोटी ती टीरी होती है जी सर इड़ी सोब्सक्राइब रिस्पाँसिबल से बांसिबल तो री प्रेजेंट डेटा डेटा स्वक्राइपन स्वक्राइब देस्टिनेशन एक सोर से दूसरे डेस्टिनेशन तग डीटा को पहुचाना है और प्रेजेंटेशन लियर हमनी टाइप डीटा टाइप आपके पास जो मिलता है देखे आराम से यह तो आपके पास अपके पास तो हो सकता आपके पास यह पूर में यह प्रेजामबल में बताजय में चलता है और यूसर वन जिसा यूजर तो डियरे तो दोनों चनेक्टेट इसे फिसिकली इस इसे फिसिकली इसे इस डियरे तो तो यूजर वन नाम है लोग एसका नाम है इसका से लिरे ब्रदर मैंने डेटा जन्रेट करा है अप्लिकेशन से मेरा जो डेटा टाइप से मैं क्या बेज रहा हूं अब जब भी जब भी बाव इस मैसेज को बेजना चाहेगा किसको सैम को सैम के पास मैसेज में क्या होगा है या वीडियो टैक्स में जाएगा इसकी रिस्पॉंसिमिल्टी कौन लेगा कि यह जो डेटा से वह सेम तक एस पूंचाना एक प्रेजिटेशन लेडर रिस्पॉंसिमिल्टी ले जब सैम डेटा को तो इसमें रिए क्ष्णय है अगर बाब ने कोई फ्री अप्लिकेशन यूज करें यहां पर वाट्स है और बाब बोल रहा है डियर ब्रदर मैं जो है यह जो पिक्सल है वह है यह तो कौन से फॉर्मिट में बेज रहा है जे पीजी फाइल को वाट्सप की तुरू क्या करना चाहा तो पहले क्या होता है यह जो डेटा है पहले कहां पर अप्लोड होगा यह जाएगा वाट्स सब्सक्राइब क्या होगा पहले डेटा आपका अप्लोड क्या होगा अप्लोड अब जब सैम को इस अप्लोड करेवे डेटा को लेना होगा तो यह कौन सा प्रोसेश चलाएगा अब सकेको वाट्सायप जब अप्लोड कर रहा था तो बाभ एक प्रोसेश कर रहा था उसे ऑन वोतिये निवाट्स ब्रेश्ण झालते था प्रेस्ण और जब को नेकिश्व कंप्रेशन चलाया मैंने तेख फोटो रिसीफ कर लिए आपकी जी फोटो अब देखो फोटो कौन सी दिखा देता हूं जी उसने बोला मेरे पास एक पिच्चर आई है नहीं जी की जी पिच्चर है जे पी इजी फॉर्मेट में उसमा साइस बता रहा है कितना रहा है जी फिच्चर आपके पास रिश्य वह यह यह नहीं चेंज फोटो यह लेकिन साइस क्या हो गया है चेंज हो गया है फ्री फ्री अप्लिकेशन अब फ्री अप्लिकेशन कौन सा प्रोसेश चलाती है क्लिकेशन और तो प्री है कि और से यह यह य९ह canyon फ्री अप्लिकेशन कौन सा उल्वेस पर्फॉ परहर इंप विच्टी मधोATOR्प्रशन इंञ जिए लेकितन क्रेंग संब्रशन म क्विच्टी ट rains कियास अजियोगे उद हराइस फैस सब्सक्राइब कर देखें क्या लिखाब है में का स्मॉलर साइज क्लिए सब्सक्राइब माइनस कर देता है और इसमें कोडिंग भी होता है इंक्रेप्शन जी अब चलो नेक्स लियर बहुत इंपोर्टेंट है इसका नाम होता है से संब्सक्राइब अब कुछ सेशन लियर के बारे में एक बात करते है इट विल बी रिस्पॉंसिब रिस्पॉंसिबल तो इनीशियेट सेशन एंड नं मनें सेशन विद थे हैलप आफ पोर्ट नंबर नंबर टेबर अफ्ट नंबर टेबर अफ्टर एडिलीट इस्व विद्ट टेश विद्ट इस विद्ट यह इस सब्सक्राइब इस विडिए अब कितने प्रॉस्स को सिख ना है पहला इनीशिएट क्या होता है सब्सक्राइब को बोलते हैं यह क्या होता है कि यूनिक इस होता है अगर आप इसमें फॉर्मूला लगाएंगे कैसे यूज करते हैं फॉर्मूला कैलकुलेटर में आपको जाना इस एरो पे और इसमें लेना है क्या लेना है और टू एक्सवाई लिगा है इसको क्लिक करना है और सब्सक्राइब आपके लिए क्या है टोटल पॉर्ट नमबर लेकिन जो इसकी वैलेड रेंज हैं वह कहां से स्टार्ट होती है वह से लेकिए सिक्स फाइफ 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 त्री यह सब्सक्राइब नमबर डिवाइड इंटू टू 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 पहला जो पॉर्ट नमबर होता है उसे बोलते हैं रिजा पॉर्ट नमबर लिजा अल्वेस दिफाइन विद प्रोटकॉल एंड शर्विस सर्विस वैंड इंड आवेडब टू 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 लारइज नियू पोट नूबर उसर विल यूज इस पोट नूबर लिया इस गेटिंग अप्लिकेशन बहुत सारे अप्लिकेशन एक जैसी होते हैं तो उनके लिए होता है सब्सक्राइब क्या होती है इसकी वन ताउजन ट्वेंटिवाइब क्या बोलते इसको रेंडम पूर्ट नंबर अब देखो एक डाइग्रम में बताता था यह वाला डाइग्रम यहां रखना है योजर वाल जांग करते था हम और दूसे करते था इस पिए चलिए मुझे एक बार बताएए स्टीटीपी सर्वीज क्यों सा पोर्ड नंबर यूज करती है कि एस्ट्ट्ट्प सर्वेस्ट केटी बहुत बढ़ी अच्छा लगा एस्ट्ट्पेश फाइफ दिए एट्ट्पेश फाइफ ट्रीफ दिएनेस दिएनेस 53 53 वे यूसर को जो एना डिटा जेनरेट करना है तो इसने क्या ओपन करी होगी अप्लिकेशन जी सब्सक्राइब करें न यह बोला है मैंने ऑपन करें गूगल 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 पर इसने भी टैब पर नमबर लिखता हूं पोर्स पोर्ट नमबर फिर डेस्किनीशन पोर्ट नमबर जी क्या बताता है कि सर्विस फोल से ठीक है चलो तो हम ही मैं कौन सी टैब नंबर खोल ला हूं टैब नंबर नमबर वहां और मैंने क्या लिखा लिखा तो मैंने आपके अपना एक डेटा और इस डेटा के साथ में एक इंफोमेशन लगा रहा हूं कि मेरे पास जो एप्लिकेशन है वह सोर्स में एप्लिकेशन कौन से गूगल क्रोम अब जो एप्लिकेशन है वह एक ही है या मल्टिपल ब्राउजर है अब लिकेशन मल्टिपल ब्राउजर मृटिपल ब्राउजर यस नो यसर मृटिपल ब्राउजर के लिए वह सोर्स पूर्ट में क्या रखता है रेंडम रेंडम पहला प्रद नंबर कों सा आएगा वन जीरो मांगव यह सी करता था है सट्रीटीप इस स्टीटीप यृतना है पैट्सेशन को क्या कर रहे हैं यहां पर बैठके आप अब यह इंफोरमेशन किसको मिली इसको मिली मॉडम को बेजने से पहले ही उसके अपने पास भी रखी पॉड नंबर टेबल में उसने बोला मेरा नंबर गया है वन पॉर्स पॉर्ट टूंटीफ़ एटी और सर्वेस कौन सी है किसको गया आपको आपको बता सकते हैं अपलिकेशन आइस पी कौन सी सर्विस दे रहा है सब्सक्राइब करता है तो सोर्स में क्या लगता है कि कौन सी सर्विस देनी मुझे पठी समय यूजर को सब्सक्राइब तैन क्या डेन सब्सक्राइब प्रकानी मॉढम में कि सब्सक्राइब वैसों में दिए सब्सक्राइब अब लिए जो आपने इंफोर्मेशन बेजी है जब यह इंफोर्मेशन कहां पर आजेगी इस यूजर पर यूजर क्या मैं आपका कर रहा है अब टैब नंबर खोलो दूसरी तैब नंबर तो और क्या नाम लिए जैसी लिखा तो इप आपने सब्सक्राइब टीटा और आप्लिकेशन कीसी है आप ट्रूस पोड़ नंबर क्या रखोगा आप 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 त्टीटिपीश पोड कि कौन से आप्लिकेशन यूजर के बेज़े तो सोर्स के लिए सब्सक्राइब नहीं सोर्स मांगने वाला नहीं है सोर्स भीज रहा है यूजर तो इसकर है ब्रावजर तो बहुत सारे ना पॉर फोर तिस वोड के रेंड़म रेंडम मैंने एक कोड यूज करें एक कोड यूज करें वन थावजन तवेंटी थी थे क्स को दे दिया वोड नहीं मोडम को जैसी मोडम को दिया उसने अपनी पोर नमबर टेबल में क्या वोड़ा टैब नंबर क्या है तो सोर्स पोड क्या यूज करा है एक हजाब बिस बिल्पल हर बाद नहीं आएगा नेक्स वाला जी तरवी से 443 और आद एस अब यह सर्विस किसने की मौडएम चीटीपे से और इसने किसको दिया आएसपी ने क्या बेज़ आपको इस आएपको प्रिपलाइब आएसपी के बास सोर्सपोड कुन सा बता सकते हो देखके अब इस को सब्सक्राइब को सोर्स पोड़ आएगा अजी सब्सक्राइब नमबर पूछ रहा हूं मैं सब्सक्राइब सब्सक्राइब यूजर लेता है वो तो यूजर लेता है रेंडम लेकिन जब आइस पी देगा तो कौन सी सर्विस देने आया आपको बताओ मुझे सब्सक्राइब नमबर तू में कौन सी सर्विस मांगी थी सब्सक्राइब तो सोज्पूर्ट किसका होगा इस पिदेगा आपको डिपलाई ओर डेस्नेशन पौड ब्राउजर में लेव नमबर कौन सी टैब से जनने टो ता तु टैब नमबर टू पूड नमबर क्या है टैब लेगा लेकिन आ जाएगा अब यह डेटा किसको मिल गया यूजर ने सेशन को क्या कर लिया मेंटें अब यह तो यहां से अब आपके पास नेक्स लेयर आते कौन सी ट्रांस्पोर्ट रांस्पोर्ट यह तो बहुत बढ़िया लेयर देखो कैसे काम करती है ट्रांस्पोर्ट लो मतलब क्या होता बताइए एक चेह से दूसरे जगा ले जाना एक दूसरे जगा ले आना ट्रावलिंग ओके इंदिस लियर इंदिस लियर डेटा विल ट्रांस्पर from source to destination which one destination okay yeah yeah data transfer with the help of De OLI really love and unreliable protocol clear in this layer अदिस लियर देटा स्लाइसिंग और सो परफॉर्ण नहीं पहले तो हम समझेंगे रिलाइबल और रिलाइबल क्या होता है पी लाइबल इसकी टियोरी समझें जाता है इस प्रूटकॉल है कि टेक्डोरेस्टी डिल्षीं जाता है क्या स्टीने जाता पुलिवुजर प्रीश ऑज रडिटा क्या वोलओ रहेल थिख यूसर शार्इट्छेश व्रॉसरेप्टे इसेंड राठी इसेंड है दें देस्तिनेशन यूजर सेंट बैक रिपलाई कि अग्नौलेज मैसेज मैसेज और एकनौलेज मेसेज यह क्लें आप देटा बेजोंगे दूसरी साइड बाल आपको तहीं तो तहीं देगा रिपलाई और कनौलेज नोलेज तो कुछ नहीं होगा न सब्सक्राइब कर लिया है बस बता देगा आपको इन फॉर्म करेंगा जैसे आप गूगल पे करते हैं पॉन करते हैं क्रेडिट डेबिट होता है बैंक से तो मैंसे जाता है तो वह कैसा प्रोटोकॉल थरो प्रोटोकॉल कल था क्रेशीं स्ट्रीज करते हैं क्वालोनमिक इसे बीडेश को था शौल मिशन कंट्रोण प्रोटोगों ट्रांस्मिशन कंट्रोल प्रोटोगों एक जगा से दूसरी जगा कोरियर बेशते हो तो इस तिकर लगता है यह सो नो जब कि आप रिलाइबल यूज और तो कौन सा प्रोटोकॉल होगा वह तीसी पी और लगाए उसमें फैडर आप देखो टीज़ जो है उसका साइज होता है बीज बाइट का कितने वाइट का होता है पीज बाइट का अब जब भी आप प्रोटोकॉल यूज करोगे तो आप क्या बोलोगे स्क्राव का आप क्या यूज करें कुछ एचरs क्पीचर फीचर पीचर लिखसर पीचर में स्क्राइब और बॉक्वा एंड अब जो प्रोटोकॉल है उसके लिए मैं बड़े बड़े अक्षरों में लिख देता हूं डीटा डिलेवरी गरेंटेट कई बार इंटर्वीज में पूछा आता है डीटा डिलेवरी कैसा होता है ग्रांट गरेंटेट क्लियर है एक डाइट नाव सेकंड प्रोटोकॉल में ममद्डिक भ시면 में इस दोडिक ट्राटव क्ट अस्तिने हैं युडया है और लिए कि ट्राट्व workers में थ्私ippers लिए कि अग्या अं ग्रिशन इस वudeटीख लिस्ट तामें प्र इंस्या है बार्वें लिए कि अंधिशन विए कि निच साइड यूजर नेवर सेंड बैक है रिप्लाइब करा है या नहीं तो अब देखो डेटा डिलिवरी अब देखो जब लाइबल की बात आती है तो कौन सा प्रोटोकॉल यूजर डेटा ग्राम प्रोटोकॉल क्या एड करते हैं और यूटीपी का एडर का जो साइज होता है वो कितना होता है 64-8 एड़ए एक बाइट में कितनी बिट होते हैं आड़ इसे बोलते हैं कनेक्शन लेस जोलते हैं और सम्रेस कनेक्शन लेस नो सिक्वेंसिंग चाहनी करता है यह नो सिक्वेंसिंग नो रिपलाइब नो रिपलाइब रिपलाइब लिया चाहिए आप टीशी पोर यूटीपी क्लियर हुआ परिक निस्टे स्टार्ट करेंगे कहां से टीशीवी अगर अगर कर दो कर दो कर दो कर कर कि यहां पर क्या लगा दिया सब ना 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 ने वाउब ने डीटा जन्नीट करा था वाउब क्या चाहता है डीटा को करने के लिए प्रेजेंट करने के लिए प्रेजेंटेशन लेयर पर उसे पता पर अब सपोस कराँ जैसे आपने सर्वीस करी स्वीज करी एश्य टीटीप इस टीटीप इस टीटीप जो सर्वीज्य कों से प्रोटकॉल यूज करती है को से करती एच एच वह कूंसे सर्विस मांगने जा रहा हूं तो जो आप पहला फीचर यूज करते हो टीच पी प्रोड़कॉल का उसे बोलते कोन सा फीचर यूज करें हो connection orient connection oriented in this feature user trying to get connection reliability details this connection relaxera कि जरे भी एला मैंट दिटिए हैं इस हैं बुडिंद टुरे बस्त जर प्रेड पूम पर चरी कि अधिнеड मी ऐट ज्ट्रफी कि ऑप आ तो बार बार स्थ किस मैं यंट सिवन सेंट आ पक डैड रबखलाँ एंड रटा ज्टन है यह एक हों सा प्रोसेश in this feature यूजर विल डू ए डी से थिले हैंचे प्रॉसेस करते हो बूसेस हैं खुरी हैंचेट अब इस त्री बेश्टप्रोसेश को कैसे गरते हैं देखो यह कॉपी कर लेते डाइग्राम बहुत मज़दार है टॉपिक पेस्ट कर अभी पहले में नॉन टेक्निकल वर्ड में इसमें टेक्निकल वर्ड में देखो जब यह जब बॉब ट्राइग कर रहा था सैम को डेटा भीजने के लिए तो क्या कर रहा था पहला फीचर यो अब विर्ड कैसी जबाइग किसको से wannaEh i want to say अभर मुथमेंट कै行了 पड़िया एफाल फर फ्रीकेश्चा वह शन्मीकेशन ओड टू क्लिए रहे हैं ओके राइट नाव राइट नाव आए वांट टो सेट अप एक कम्मिनिकेशन विद यू अपई रिप्लाइब तब जब सैम रिप्लाई देता है न हो क्या बोलता है को कि आम रिप्लाइब कर दिया कि मैसेज में कितने जा रहे हैं दो मैसेज अब जब बाब को यह मैसेज रिसीव होगा इसको रिसीव होगा बाब को पता चला जो मैंने पहले बेजा तो उसको तो मैसेज आ गया ओक्यायम रिसीव मैसेज कौन सा है उसी के साथ लगके इस्टार्ट यह सब्सक्राइब बाब को क्या देना पड़ेगा उसका नेम जी रिप्लाइब रिप्लाइब वोल्ड ओं ओके नाव बाब सेंड विच्वन मैसेज ओके कौन सा मैसेज भी दिया ओके आम रिसीव और मैसेज तीन मैसेज एक्चेंज हुए इस वो टेक्निकल वर्ल्ड में बात करते हैं यह दो भाईया लगाए बाव और सेब्सक्राइब आपको कम्मुनिकेशन को स्टार्ट करना थे तो पहले कौन सा मैसेज भी तो सिंक्रों नाइस और जब सेम को रिसीव हुआ यह वाला मैसेज किसको रिसीव हुआ को सैम ने कौन सा मैसेज भी घाता आपको कि मैंने आपका कम्मुनिकेशन का मैसेज क्या कर लिए रिसीव तो उसने क्या बोला पहले मैंने क्या भी आपको अक्नॉलेज के साथ ही एक अगर मैसेज कोन सो ब्यादा साट और सब्सक्राइशन करना स्टार्ट करो तो अब यह मैसेज को रिप्लाई आ गया है पहले मैसेज के लिए मुझे एक नॉलेज पर दूसरे सिंग अब इन आप इन पासंजयों तीचीप हेडर के इंसाइड आप यूज़ करते हो फ्लैक्स क्या यूज़ करते हो फ्लैक्स यूज़ करते हो देखो एक व्लैक्स होता है सिंक्रोनाजशन एक होता है अभी वह inverter जब ट्वाइस को क्या करना होता है आपको डिवाइज को कि आओ कं नेक्शन के लिए अग्र एक सेपर लेता है वह एक्सेट कर लेता है इसे पिन का मतलब क्या होता है फोर्सली किसी सेशन को क्या कर रहे हो खोड़ेगा और रिजेट का मतलब क्या होता है रिट्राइट अर्जिंट पॉइंटर बाद में पढ़ेंगे यह सी से में मिलेगा अब यह वाइब और डिसेबल भी होता है अब दिखाऊंगा आपको कैसे यूज करता हूं ठीक है तो कनेक्शन और इंटेट के लिए इतना ओक्या चलो फ्लैक्स क्लिए रहे कौन-कौन से फिलाग होते हैं देखो अब सिंक्रोंगों से सिंक्रोंगों से इक्नोलेजेशन पहलेंगों सा पढ़ा है कनेक्शन और इंटेट इस और आपने पौन सा फीचर पढ़ना है नेक्स्ट शीक्वेंस शीक्वेंस चलो दो सा फीचर पड़ो इसे बोलते हैं सिक्वेंस इन इस फीचर डिवाइस चैक एंट्यू साइज करता है इस दिवाइस तो चेक मुट अभी बात करूंगा एंट्यू साइज के बाता कंफूशन होनी की जरूबत इन इस फीचर डिवाइस वेरीफाइज हामिनी साइज डेटा ट्राफिक सेंड इंसाइड सिंगल यूज एक सिंगल पैकेट माप कितने साइज का डेटा बेस सकते हैं जो एम्टी होता है वो किस पर मिलता आपको लेन कार्ड पर किसमें मिल सकता है लेन कार्ड का मदलब लेन इंटरफेस पे यहां इंटरफेस पे लेरे यह आपके एक्सेस पॉइंट की डिवाइस इस पर भी होता है इंटरफेस होते हैं एक इंटरफेस होता है वो से बोलते हैं मैक्सिमूम ट्रांसफर ट्रांसफर यूनिट एंट्यों जो बाई डिफॉल्ट होता है सभी इलेक्ट्रोनिक डिवाइज जो भी इंट्रनेट पर रीच करतें कितना होता है पंदरा सब्सेंट चुक्त के इंदर उसमें से रिजर्व एंक मैं इसके लिए आपने आइपी एड्रेस एपी आइड़ेस की इन्फोमेशन अब कितने देट का कितने बाइक्च लेता को एक्ट्सक्ते हो एक्चल डेटा सब्सक्राइब आप सकते हो चोदा सो असी असी बाइट का ले रहे कितने बाइट है चलो ठीक है तो आपने दो बहिया बनाए थे अपने बाब और सेम यह वाले हमारे चलने पर अब इन्हों ने का बुला बहिया ने बाब बोला डियर ब्रदर आप ट्राइंग तो सेंडिंग तो तो यह तो पंगा नहीं जाएगा सब्सक्राइब कर देखो फंट्रासो आप डेटा कितने बाइट का भी सकते हो लेकिन बेश सकता है नहीं हो तो ड्राप होगा तो वाप क्या करता है इस डीटा पर इस डीटा पर करता है अब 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 एक ले रहे अब देखो क्या बोलता है यहां पर आप देखो दो जार बाइट का जो डीटा उसको लास्ट कितने में कितना भाग कर डीटा बेश सकते हैं सिंगल पैकेट में लाज साइज लाज साइज चाला सौसी पांजी चौदा सौसी चौदा सो अस्ती और दूसर डीटा साइज कितना होगा सेम चौदा सब्सक्राइब कर दिये दो बाग में डिवाइट अब देखो यह दोनों डीटा एक ही है यह अलग अलग है मैं का सिक्वेंस नंबर कितना रखूंगा वान लेकिन इनको दो पार्ट में डिवाइट करा है इसलिए मैं पर क्या लगा रहा हूं और आईडी क्लियर को बेज सकता है लुए कि द्या सबसे पहले कौन सा लीटा आईडी वान आईडी टू का कौन सा अगी टू आईडी टू का और फिर ने थोड़ी देवाद कौन सा डीटारिस सेकंड के डिफरेंस में आईडी वान आईडी वान-टी वान-टैटि चेंज चेंज पर क्या पता कॉपी पेस्ट भी कर रहा था उसे टाइम इंटरनेट भी चला रहा है नहीं ब्राउजर पर यह सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर रहा था मुझे उसका रिप्लाई दे रहा था ब्रॉडकास भी आ सकती है तो उसने क्या पहले मुझे आईडी तू मिला फिर दूसरे में क्या मिला आईडी उसने क्या देखा कि इन दूनों डीटा पे जो सिक्वेंस नंबर लगा के वेज़ो कितना रहा है वन लेकिन एक का इडी नंबर त्व है उसने पहले कोन सा हैगा पैकट उसने क्या बोला मैं क्या कर रहा हो यहां पे बैटके इसने पहले कौन से पैकेट को रुखा आइडी वन को अफिक इसको और टोटल डेटा कितने वाइट का मिल गया उसको तू तू था उसने वाले को इस दिया झाल इसको प्रण चोटे चोटे पार्ट में डिटा जब दूसरे वाले को मिलता है तो वह क्या करता है उसके लिए अब देखो सिक्वेंसिंग के बाद एक और टॉपिक आता है उसको बोलते है तर्ड नंबर पर आता है फ्लो कंट्रोल यह लास्ट इसके बाद हम ब्रेक लेंगे फिर हम बात करेंगे दुबारा ठीक है अदे यार क्या हो रहा है मौस में फ्लो कंट्रोल देखो फ्लो कंट्रोल में क्या होता है इन इस फीचर डिवाइस विरिफाइ हाव अमिनीग हावनिव पैकेट इस आमनीग फीफ पैकेट प्रसेश डिवाइस नेगर डिवाइस चलंव लेक्षर कर दो इन देखो इन दिस फीचर डिवाइस विरीफाइ बफर मेमोरी करता है बफर मेमोरी तो जा बोल सकते हैं आप कैसे मैं कैसे में और दिवाइस होते सब्सक्राइब होती है चार एंबी चार एंबी ठीक है दो ब्रदर लगा लें दुबारा से दो ब्रदर हमारे कहां पर है भी आप यह बाब और सैम यह बहुत एल्प करेंगा आपको होसा ही पढ़ने आप यहां पर इसका एंटी होगा इसका दोनों का एंटी होगा इंटी होगा दोनों का एंटी कितना है दो सो बाइट का दो जार बाइट क्या बाब इसको एक पैकेट में बेश सकता है सामने वाले को नहीं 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 बेश सकता तो दो जार बाइट को दो सो बाइट में कितने पार्ट कितने पार्ट में बनाएगा इस अंजी दस बहुत बड़ी तो इसने बोला मेरे पास पैकेट नंबर वान तो टू थ्री फॉर एट नाइन तेन इतने हो गए दस अब समझो जो पीजी नंबर तू है यानि सैम है ओक्या इसके पास बफर में रही है क्या है नहीं बफर में हो रही है एक एक स्पेस है है कोड़ वान को इतने पैकेट की इस देखके बताना इतने अब देखुंँ अब तो एक बादी में बहुत वेदि नहीं सकता तो नहीं सकते हैं तो नहीं देखो क्या बोला मुझे तो पता ही निए बफर मेंज़े अब और इसको किसमें रखा इसने सैम ने और मैमरी में और मेरे पास दो पैकेट के और मैमरी है और इसको क्या बेज दिया प्रोसेस करके शेकें अब इस दिया सैम को और सैम ने रिप्लाइ में क्या दिया बॉप को एक नॉले से नंबर का वन नंबर पैकेट का अब ने देखा अच्छा एक पैकेट बेजा तो प्रोसेस है कर दिया जल्दी मैं कितने बैकेट बेजना हूं आपको नाइन तू और त्री कितने वह टोटल दो दो नंबर वाला लिया और उसको कार रखा दो नंबर तीन नंबर तीन अब पैकेट बेज़ेगा चार पांच है चार पांच है चार पांच प्रोसेस कर दिया और रिप्लाइ में क्या देदिया कि इसमोलेज में कितने पैकेट कर लिए अगनॉलेज में चार पांच है अब बाब को गुस्ता है यार यह गलत है एक बेजा तो प्रोसेस दो बेज़े तो किराब ऐसा है भाई सब्सक्राइब कितने पैकेट कर दिया नहीं है मेरे बाद रॉप और एकनॉलेज कितने पैकेट्स की लिए रहा है कितने पैकेट्स करें और फिर्फ टीन तेन सेवेन एट और नएद आप यह परिशाद है यह क्या कर दिया मैंने तो वेज़े थे कितने पैकेट्स चार्ट चार्ट तो डिप्लाई कितने का दिया यह वोड़ा है जो आमनी पाकेट्स इतने पैकेट की पर्फर में हम रिये तीन पेक्ट अब आप बोब से सेम ने क्या बोला डियर ब्रदर डियर ब्रदर सेंड मी री ट्रांस में कि बोला एक दमबर टैन नमबर टैन अब बाब भाइया ने क्या देदिया उसका पैकेट नमबर क्या देदिया उसको इकनोलोजमेंट अब इस पूरे फीचर को नहीं जी इंटर्वियू में बोलते हैं का बोलते हैं विंडों फेंटर सुना भी होगा आपने मैं विंडों फांजी दैसमाइस मद्धियींग विंडों के साथ बफर मेमरी के साइस को पर ले जाएं को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करेंगे नेटवर्ग बीट और फिजिकल पड़गी खतम कर देंगे अब हम बात करते हैं सब्सक्राइब नेटवर्ग नेटवर्ग लिए नेटवर्ग लिए नेटवर्ग लेयर के लिए बहुत सिंपल थे हो रहे हैं बहुत यहादा in this layer responsible tool inside data always add logical address with IP header this one with the IP एडर लॉजिकल एडरेस विद आई पेडर इन दिस लिए डेटा ट्रांसफर वाया बैस्ट पाथ ले रहें लोके साथ इन दिस लियर राउटिक प्रोड कॉल और सो यूज क्या यूज होते हैं राउटिक प्रोड क्लिया लोके साथ हमें तीन इंफोमिशन पढ़ने है पहला पढ़ना आपको लॉजिकल एड्रेस पॉच्छों पूचों आपके पास दो तरीकी पहला होता है लॉजिकल एड्रेस के संब्सक्राइब पूसर अभी लॉजिकल एड्रेस में आई पी एड्रेस वह आप कोई भी वह सकता आए पीवी एड्रेस का मस्तलब होता है हाड़वेर एड्रेस यानि उसको किया भुलता है अप रियल टाइम में मैं जोर्ट को सा इड्रेस सैंट करने के लिए रिविभंसिपल है अगिछ कर देते हैं हमें कैसे पढ़ना है योजिक हमनी टाइप को आइप एड रेस आवेलिबल जो आपके पास होते हैं एड और आइड चीजिक आइपई प्रोर को बोलतें इंटरनेट प्रोटकॉल वर्जन को पर इंटरनेट टूर्टॉ को बार्जन से पढ़ेंगे और दुबारा से पढ़ना है चोटी सी है या रखने के लिए इसे गुलते इंटरनेट प्रोटकॉल वर्जन पूर आई पीवी फोर प्रोवाइडिट वाइड वाइना कॉल इंटरनेट असाइन नंबर आफ अथारेटी जैट लो आइना इंटरनेट इंटरनेट असाइन नंबर आफ एड्रेस दो में नीम एंड प्रोटकॉल पैरामेटर इस इस ओर्गनाइशन विल प्रोवाइड क्लिया इपीवी फोर आई पीवी फोर को बोलते एक निमेरिकल एड्रेस क्या बोलते है नुमेरिकल अड्रेस पन्टू-3 वाला क् आई पीवी फोर में जो एक एड्रेस होता है उसका टोटल जो साइज होता है वह कितना होता है थर्टी टू बिट का अगर इस वाट करोगे बाइट में तो कितने बाइट हो जाएंगे समझो क्यों होते हैं एक बाइट में एट बिट हो गई है और आट जो बद्टिस यानि चार बाइट है बद्टिस बद्टिस दुबारह सब्जाओ आई पीवी फोर में आप समझेंगे जो फोर होता है जी अगया प्रोवाइड होगा इंटरनेट होगा चलो और साम्पल यह दिखता कैसे ऐसे दिखता है वन डाट टू डाट प्री डाट ऐसे होते हैं दिखर है दो पूर आप कितने पार्टे शोसी एक द्द्र कितने पार्ट है फार फोर में दिखर ओक्रिया जो फिर्फ रॉट जीट इस फॉर में वन आप टेट का वन अग्टी साइस होता है ऐ्ट रोगाइट को पैम्ट थैट इडवेट एडवेट इडवेट आईडवेट एडवेट इडवेट इडवेट अगर आप फॉर्मुला यूज करेंगे टू की पावार एट एक लिए रखेंगे टू की पावार एट तो कितने वैल्व आएगे टू फिफ्टी तू फिफिफिटी शिक्स ओके आई पीवी फोट जो वन ऑक्टेट में रेंज होती हो कितने होती है जीरो से लेके दो सो इसे होता है इन्टू लास होता है इस फैसे होती है पहले हम बात करेंगे एक लास की और उससी के साथ क्या बात करेंगे रेंज पहले से लेके क्लास 120 128 7191 लासी 192 192 223 लासी 224 239 लासी 242 255 ले लोगया चलो इंटर्वियों में कोशन कैसे आते हैं आपको भी पता होना चाहिए बेसिक फंडमेंटल्स अब मैं बात करा हूं रिजर्व एड्रेस रेंज तो जो जीरो वाला होता है लासी में जीरो वाला इस रिजर्व फोर डी एस पी प्रोसेस किसके लिए बी एस प सर्व यह ओके और जो 127 होता है यह वी किसके लिए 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 टेस्टिंग फोर निक कनेक्शन निक कार्ट का मतलब होता है नैसी कार्ट या लैन कार्ट समय लो या वे लिए नेक्स्ट कोश्चन होता है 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 आव टू आइडिंटीफाइ लिए आई-पी एड्रेस लिए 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 सकती तो क्लास ही कि जो वैलिट रेंज हो कहां से कहां तक यहां रखना है थिक है आप मैंने पूछा कि यह कोन से क्लास को बढ़ेया है यह को बड़ेया है अब यह कोंशी क्लास का अ सब्सक्राइब क्लास था है क्लास भी आप नहीं मानों गए यह कुन सी क्लास है क्लास भी तीक है भाई क्लास भी तक अदेख़ी क्लास था कि यह कुन सी क्लास में कॉशन पूचा किसी ने क्लास क्लास एक लाज से लाज से लाज से लाज बहुत बढ़ेंगे अब एंसर देखो क्या लिपता हूं जो आ सकती है वह कहां से इसकती है एक इसमें आईगा एड्रेस एक लास लेर हो गया अब हमें कैसे जिए आईपी एड्र एक लेकर देख लेते मेरे पास डायग्राम है या या यह निए लोग दो भाई आगे दुबारा से यह लाएते अप्लिकेशन लेयर पे डेटा डेटा प्लिकेशन लेयर पे इन्होंने डेटा जन्नेट करा पर यह गए ट्रांसपोर्ट ल लगा रहे हैं अब आईपी एडर में क्या के जाता है उससे पहले समझो बॉब के पास भी लॉजिकल एड्रेस होगा यानि आईपी एड्रेस तो इसका आईपी है 192 161.1 सैम के पास भी होगा आईपी एड्रेस 192 168 121.2 हो गया पर आईपी एडर में तीन इंफोमेशन बत सब्सक्राइब दोसिज आती है डिस्टिनेशन जो थर्ड होता है वो क्या आता है प्रोटोकॉल प्रोटोकॉल से ठीक है तो तीन इंफोमेशन नहीं बताने हो वह साही में बागी बात कर लेंगे सोर्स कौने जो बेज़रा है डीटा बाब बाब उसकी आईपी का है 192.168. अब प्रोटोकॉल क्या बताता है देखो प्रोटोकॉल के लिए ठीरी आ रखना कभी भी देखोगे और तो नो अबाउट अपर लेयर प्रोटोकॉल इंफोमेशन विश्टाइप प्रोटोकॉल यूस्ट बताओ वही निट्वक लेयर से पहले कौन सी लेयर थी अब मुझे बताओ ट्रांसपोर्ट लेयर पर कौन सा प्रोटोकॉल यूस करता है प्रोटोकॉल से प्रोटोकॉल को यूस करता है प्रोटोकॉल प्रोटोकॉल में क्या बोला है मेरे मेरे उपर वाली लेयर पर कौन सा प्रोटोकॉल है और जब यह आई पेडर आपके डेटा के साथ लग जाता है कुन से इंफोर्मेशन लग जाती है यह इंफोर्मेशन जब आपके डेटा के साथ लगती है नेट्वर्ग लेयर पर आप इसको क्या बना दिया आपने अब देखो अब आप समझो वान टू त्री और फोर यह चार यूजर है और यह चार यूजर किसे कनेक कर रखें मैंने से स्वान टू थी त्री पो अब यह सविश्च से कनेक्टेड है और स्विच को मैंने एक राउटर से कनेक्टेड़ यह आप पे आपके तो कि इस तरह आउटर कनेक्टेड है चलिए वान और इस राउटर से आए हुआ है यहां प्रच पर यहां पर करनेक्टेड है यहां पर भी क्या गनेक्टेड है आइस्पी तो नियुद बद्धा सब्सक्राइब यहां पर यह था यहां लिए बाइड टिफोल्ट सारी तॉसर कहां से जाएंगे जो चोटा रस्ता होगा वह कहां से आरे हैं कि आज क्या है कि अब मुझे ट्राफिक कैसे बैजना है मुझे रहे नहीं सभी यूजर का ट्राफिक वाया बनानाना मुझे इस वाले को बनाने क्लिए क्या है इस करने पढ़ेंगे अब जो यह दखना जो राउटिंग प्रोटकॉल वह दो होते हैं एक होते हैं ऑउनी जिएप्रोटकॉल और एक होता है होते हैं और दोनों साइड हो सकते हैं लैन और अब इन में डिफरेंस क्या है एक छोटा सा बताता हो आई जी पी प्रोटोकॉल होता है पहला रिप याई जी आर पी ओएस पी अफ और कर आई जी यह हो सकता है या दू दो यह लेकिन अगड़र में यह दो और अब क्या बोलता है मेरे पास्ट के लिए दस से बारा है और जो एजी पीए वह लाखों रूट को सपोर्ट करता है लैक रूट्स सपोर्ट और जो आई जी पीए वह वह कहकर सपोर्ट करता है थाउजंड रूट्स कितने रूट्स थाउजंड तो कौन सा बैस्ट है अब आई जी पी यह इजी पी इसमें सब्सक्राइब इजी पी में सब्सक्राइब करते हैं अब नहीं है अब हम चलते डीटा लिंक पे इस वाले लेशन लेशन देटा लेंक लिए बहुत मज़ा आएगा पंडे में देखो इस वाले लेशन को इन दिस लेशन देटा ट्राफिक एड़ पिजिकल एड्रेस प्लस इथरनेट अधर अधर क्या लगाते हैं इथरनेट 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 इडर ओके इन दिस लेयर डेटा ट्रांसफर एंड विरीफार इस अब कर देखता है वह सब्सक्राइब कौन से होती है सब्सक्राइब अब आपको तीन इंफोमेशन मिलती है पहला पढ़ना पड़ेगा कि फिजिकल एड्रेस होता है और में बात करते हैं कि एक पीजिकवेशन पियाइड सब्सक्राइब के अडरेश बता रहते हैं आपको कूंग सांड़ेशं होते हैं कि फिजिकल अनना कि लॉजिकल और पिसिग को नेट्वोंक पर लग गया और फिजिकल इस पे लगीगा डेटा पी डिडिकल अब जो फि प्रोवाइड कोन करता है प्रोवाइड वैंडर वह टिपेंड करता है कौन से वेंडर ने आपको अब यह कैसा होता है कॉंबिनेशन आफ अल्फाबेट प्लस नुमेरिक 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 वन टू त्री और एबी सीडी सीडी अब दूसी बात मैंग अट्रेस होता है अब कितने बाइट का हो सकता है बदा पाएंगे एड़ाइट अजी एड़ाइट नहीं होता है एक बाइट में कितनी होती है एक एड़ाइट और फुर्टी एड़ाइट का मतलब कितने बीट बद्टी सोलह आठ आट को जोड़ते चले आँ कितने बाइट होंगे देख लो एक बाइट में आट बेट होती है जी देखें करके आठ प्लस एड़ाइट प्लस शोलह पत्तीस चौवश एड़ाइट में आट बेट होती है तो पुटी एड़ाइट का मतलब छे बाइट एड़ाइट को जब चार्ट से मुल्टीप्लाइगर तो बत्तिस आता है तो आट को इसने से मुल्टीप्लाइग करो अड़का जाएगा चे से चे से गुना करोगे तो फुर्टीएट बिट आ रहेगा तो छे बाइट होता है एक्जामपल दिखता कैसे बही ऐसा होता है जी रो वन टू ए डॉट सी वन टू बी डॉट फॉर फाइव ए इसके इन्दर देखना चार चार वैल्यू आ रही है सब में टोटल कितनी है बारा बारा वैल्यू ठीक है ना मैंक एड्रेस ट्वैल्यू यह ट्वैल्यू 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 ट्वैल्य के बाद डॉट लगा अब देखो चार बिट का मतलब एक फॉर्मुला लगा लो बहुत सिंपर तू की पावर फोर कितनी वैल्ली आएगी सोला और जो रेंज चलेगी वह कहां से काता हो जीरो से लेके पंदर के लिए रहे तो देखो ओके जीरो वान टू टू ट्री पोर फाइव सेख्स सेवन एक नाइन टैन 11 12 13 14 और यह क्या हो गया 15 अब यह देखना जो यह वैल्यू लिखिए यह कौन सी होती है क्यों होती है और आपको किसमें चाहिए थी एक्सा एक्सा डेसिमल में जीरो का जीरो वान टू टू ट्री फोर फाइव सेख्स सेवर एट नाइन नौ तक तो यह सही चलता है जैसी आप टैन पर जाओगे इस पर टैन पर एक्सा डेसिमल में क्या होगा टैन का मतलब यह क्या रगा मतलब बी आरा का सी टेरा का डी फंद्रा एफ हो गया बस बनेगी टेबल कोई दिक्कत आई नहीं डेस और एक्सा में ए यादर एक्जाम्पल भी बता दिया अब देखो आपको समझना है कौन सा एथरनेट एडर दूसरे साइड पर चलते हैं अब इन तक कौन सा अड्रेस लगाना है मैं इसका मैं खहें 00000001001001001 चाही थी बारा लिख दिया मैंने इस और यह सब्सक्राइब 000 000 000-0-0-0-0-0-0-0-0-0 इसके पास जो data आया है तो उसके अंदर क्या लगता रहा है अप्लिकेशन ने data जनिए हैटर लगा दिया और जब नैट्ट डेर पर गया तो कौन लिंक पर कौन से लगता भई इथरनेट अब इथरनेट हेडर में टाइप होता है ना उसके भी क्या होते हैं टाइप एक होता है टू.टू है और टू.ट्री यह युद्टा है लेकर टू प्रोटोकॉल के साथ लियर तू.टू से बात करा हूं जो इसकी सब्लेइर होगी होगी कर लेंघ का मतब होता है लॉजिकल लेंग अब देखो याद रखना इतने टेटर बनाने ना इतने टेटर बहुत इन पने पॉपी कर लो इसको प्रियल अब इतने टेटर में इंफोमेशन बता रहूंगा भी इस आई पी पहली होती है सोर्स का मैंक अड्रेस दूसरी होती है सकते हैं और कई बार ताइफ कर ना तो बहुत जो डेटा भी रहा है ना इस वह देटा भी टेटर वह वह पीज रहा है यह सम वह तो बॉप का मैंक क्या है और सेंग क्या है भी अब यह टाइप और एलल सी क्या बताती है तो आइप और अपर लेयर इन फॉम मेशन इस पर लेह इन फॉम जब चाइप प्रोटोकॉल योज बहुन सा प्रोटोकॉल योज भी चोगu योज पर आए खिर रहे हैं और फिरे रहे हैं कोई डाउट तो नहीं है आतक जी जी सर्थी कोई डाउट है तो मुझे सकते हैं नहीं सर अभी तो रिविजन को पर और देखेंगे कि लेर हो जाएगा जी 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 अब जब यह एंफूमिशन लगाते हो इसके साथ इनटा ट्राफिक पे साथ एदर लगाते हो यह वाला है यह वाला जब लगाते हो नहीं जी बंद आपकट और देट यह बन जाता है फ्रेंट अब अब देखो लास्ट लियर पर आगए है तो बहुत चोटी इसके बारे में सब्सक्राइब कौन सी है फिजिकल अब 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 इस पॉंसिबल तो कनवर्ट अटेटा इंटो 01 format जिसमें कर देता है 01 form लें इन दिस लियर एंड एन शेलेशन अलसो पर फॉंड यह यह डिपेंड ओन लिंक टाइप इस पे इपेंड आप वो लिंक टाइप लिंक टाइप लिंक टाइब चलो दूसी बात सम्झो इन दिस लियर डेटा कनवर्ट इंटो बिट्स इसमें कनव अब यारखना पर पकई बार इंटर्विश कर पूछ आता है एंक्यप्सुलेशन टाइप इतारीकी मिल की वह एक होती है कि गृष चलती है इढ़िए इस्टानेट इढ़िए इधरनेट इसे खरने अब यूजनी ओती है यहाँ रखना यह सीरियल निंक पर चलती ते सिरियल लिंक अभी उसकरते आप नहीं नहीं अब समझो बाद को दूसरी तो बाब को लेके आना है बाब और सेम को देखने आप रखे वें यह वाले बंदें अपने दोनों पॉपे कर दो ओके अब बाब ने बहुत सारे डीटर लेकर आया था वाप के लिए था नहीं जी बहुत सारे इन्फोमेशन लगा यह था था थीप है फिर लगाया आई पिर के लगाया इधरनेट है तो कितने लगा इसको देटा को किस पर रखना है उसको देटा को किस पर दालना उसको अब जैसी फिजिकल लिंक पर दालेगा डेटा को तो डेटा किसमें करेगा और इस डेटा के साथ इस डेटा के साथ एक और इंफोमेशन लगाएगा कौन सी लगाएगा यह लगाएगा लियर वन पे किस पर लगाता है ले रूमन पर और एंट के इसलिशन कों सी बता रहे एक कों सी है अरप कुछ इंटर्वियूस की ट्रेक्स बताता हूं ओसाई से कैसे आती है देखो ओसाई मॉडल में सेवन लेयर होती है पहली होती है अप्लिकेशन अप्लिकेशन प्रजिटेशन अब देखो या रखना है यह जो तीन लेयर्स मैंने पगड़ी है न इनको रियल टाइम में बोलते हैं अपर लेयर अपर ट्रांस्पर नेटवर्क डेटर फिसकेशन पहली लेयर आती है ट्रांसपोर्ड तरान्सपोर्ड राती है नेट वर नेटवर्क डेटा यह चार जो लेर्स है इन्हें बोलते लोवर लियर क्लियर हो गया अब देखो इंटर्वियू में पूछते हैं चलिए बताईए प्रोटकॉल डेटा यूनीट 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 और जो पीडियू होता है तो इडेंटीफाइश विच लियर करें परफॉर्म विच टाइप आफ टास्क ने किस तरीके का टास्क परफॉर्म करें तो मैंने बताने आपको का से स्टार्ट करा ओसाई होता है मोडल में सा ओर लियर होती है आप्लिकेशन होती है जी से प्रेजेंटेशन होती है यह प्रक्राइब नेट्वर्क प्राइब आती है प्राइब आपकी ट्रांसपोर्ट लेयर पर होता है तो यह बनाता है यह बोलता है इस लियर पर सब्सक्राइब नाम क्या होता है और जब नेटवर्क लेयर पर डेटा होता है तो इस पर क्या बनते हैं और जब आप डेटर लिंक पर होते हैं तो क्या बनता है इस पर क्या लगता है इतरनेट फैडर फिजिकल पर होते हो तो इस पर क्या बनता है टेटा बिट टेट टीडियू ट्रांसपोट पे कुन सा होता है तो ट्रांसपोट पे कुन सा होता है और नेटवर्क पे टेट पे प्रेम फिजिकल पे पिट छोड़ दो बस आज के लिए इतना वह होते हैं